तो दोस्तो आज हम बात करने वाले आने वाले हैं shy है ? और आज इस वीडियो में आपको clear करने वाला हूygen तो फर्स जो modification changes है वो है 500cc जो model है वो discontinue कर दे जाएगा totally and वो totally already हो चुका है आपको अभी जो old stock है वो ही मिल रहा होगा नए stock अभी 500cc की नहीं बन रहे है और FI system, fuel engine system introduced किया गया है हर एक model में अपने models में आपको FI मिलेगा carburetor नहीं मिलेगा and stealth black color जो बहुत लोगों को ज्यादा पसंद था वो 350cc में आपको available हो जाएगा and chrome color ये भी आपको 350cc मिल जाएगा Royal Enfield अपना जो logo है वो totally change कर रहा है logo नया बनाएगा Royal Enfield का वो ही tank पे आपको देखने मिलेगा graphical changes बहुत सारे होने वाले है classic model, thunderbird model even आपके standard इन सब चीजों में graphical changes भी बहुत सारे होने वाले है 16 नए exhaust 16, new exhaust Royal Enfield लाँच कर रहा है जल्दी I think February या March तक वो भी लाँच हो जाएगे उन सबी का sound, मतब चार exhaust न चार के different colors है वो आपको जल्दी आपके nearby showroom पे मिल जाएंगे बॉबर बर्जिन, जो बॉबर बर्जिन की बात की जा रही थी जो की एक से डेड़ साल पहले दिखाया गया था Royal Enfield ने बट लाँच करने में बहुत आड़ डिले कर दिया वो भी इस year आ सकता है BS6 update के साथ में एक Royal Enfield नेया concept लाई हुई है make your own, make your own bullet जिसमें आप अपनी गाड़ी totally customize करते है Royal Enfield के side पे देखके वहाँ से आप buy भी करते हैं अब अपने nearby showroom पे उसको मंगवा भी सकते हैं वहाँ से वो installation भी करके देंगे आपको तो charges, charges, सारे details ने उसमें दे रखे होगे तो यह concept भी Royal Enfield नेया निकाला हुआ है 350 जो है वो वैसे ही रहने वाली है 350 CC जो इंजन है वो वैसे ही रहने वाला है ज्यादा modification changes नहीं आने वाले थोड़े बहुत BS6 को लेके जो जो norms है वो चीजे कवर के जाएंगी ज्यादा changes, modification नहीं मिलेगा जो spy images है जो news media, जो internet news media आपको बता रही है जो spot की गई है वो उसके advanced version होने वाले है जो thunderbird and classic के advanced version होंगे उसमें ज्यादा, उसमें modification changes ज्यादा होंगे जो current model है उसमें ज्यादा modification changes नहीं होंगे kickstart जो है वो eliminate किया जा रहा है kickstart आपको नई गाडियों में नहीं मिलेगा as per BSX के norm में भी यह चीच है तो वो size से आपको नहीं मिलेगा standard में अभी भी doubt है कि standard में self start नहीं है तो क्या पता self start future में introduce किया जाए and जो display है वो classic and thunderbird का वो change किया जाएगा जो display instrumental unit है वो totally change हो सकता है detail जो है वो classic में आएगा single जो instrumental है वो आपको थर्टर बड़ में देखने को मिल सकता है alloy wheels alloy wheels के पर भी बहुत जाद गोशन मार्क है alloy wheels आएगे नहीं आएगे but chances यह हैं कि classic में आपको alloy wheels के option मिलेंगे और 650 CC जो model है interceptor or continent GT 650 twin model है modification हो सकते हैं combustion chamber के असपास otherwise बाकी changes modification आप उचाद देखने को नहीं मिलेगा और chases में chases body में changes हो सकते हैं royal engine field के chases and body में बहुत ज़्यादा questions put up किये गए थे single cradle chases के बाद में अभी वो ला सकती है आपको double cradle chases तो यह changes modification आपको BS6 में देखने को मिल सकता है और यह update अभी तक मैं बोल सकता हूँ कि 80% to 90% तक right होगा इसमें से 10% चीज़े होगी जो सायद से नहीं आएंगी क्योंकि अभी भी royal engine field इन सब चीज़ों पर work कर रहा है market study कर रहा है ताकि जो नए models है वो जो उनके users है उनके consumers है जो उनके buyers है उनको पसंद आ सके उनके लिए एक satisfactory model हो जो गलतियां उनने BS4 गे time पे की थी वो गलतियां वो repeat नहीं करना चाते बिकोज बहुत सारे problems जो है वो BS4 में देखने को मिली थी तो दोस्तों यहां लेते हैं अलविदा ऐसे ही बहुत सारे informative vlogs आपके लिए आते रहेंगी वीडियोस आते रहेंगी अपडेट्स आते रहेंगी जाते हैं सस्क्राइब जरू कर लिजेगा चैनल को नोटिफिकेशन बेल भी जरू दबाएगा झाल झाल झाल